नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार बिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के एक परिणाम के संबंध में, और उस भर्ती के परिणाम के संबंध में आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी की एक भर्ती है, विज्ञापन संख्या 22 परीक्षा 2016, जिसको हम लोअर टू या लोअर सबॉर्डिनेट 2016 के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, लोअर टू के परिणाम का आपको बहुत लंबे समय से बेसब्री से इंतजार होगा और लगातार पाँच साल से आप इसके परिणाम का इंतजार कर रहे हैं और अभी तक इसका अंतिम परिणाम घोषित नहीं हुआ है और इसके साक्षात्कार को भी तीन महीने का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक इसका अंतिम परिणाम घोषित नहीं हुआ है। जबकि आयोग को एक काम करना चाहिए कि जो पुरानी लटकी भर्तियां हैं, जो सोलह सत्रह की भर्तियां हैं, उनको सबसे पहले पूरा करना चाहिए, लेकिन आयोग किसी भी भर्ती पर कोई एक्शन नहीं लेता। वो काम करता है अपने हिसाब से ही, चाहे आप कितना ही कुछ कर लीजिए। दोस्तों, पाँच साल पुरानी इस भर्ती लोअर टू की अगर मैं बात करूं तो पिछले कुछ दिनों में ये बात चली थी कि भाई लोअर टू की जो भर्ती है वो कोर्ट में चली गई है और अब इसका परिणाम जारी नहीं होगा। ठीक है, तो कुछ दिन पहले ये बात चली थी और काफ़ी यूट्यूबर्स द्वारा ये बताया गया था कि ये भर्ती कोर्ट में चली गई है और इसका परिणाम अभी जारी नहीं होगा। तो दोस्तों, मैंने कोशिश की ये जानकारी निकालने की कि इस भर्ती में क्या चल रहा है और इसका परिणाम कब तक जारी होगा। ठीक है, और वही जानकारी मैं आपको देना चाहता हूं, क्योंकि वो जानकारी मैंने आज निकाल ली है। कई दिनों से मैं चक्कर में था कि ये जानकारी पता लगा लूं। दोस्तों, लोअर टू के बारे में जो जानकारी मुझे मिली है और जो मैंने पता लगाने का प्रयास किया है, वो जानकारी ये है कि लोअर टू की भर्ती कोर्ट में नहीं है। ठीक है, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल निश्चिंत रहें। लोअर टू, लोअर सबॉर्डिनेट 2016 की भर्ती कोर्ट में नहीं है। जी, आपने ठीक सुना। आपको बहुत दिनों से परेशान किया जा रहा है यूट्यूबर्स द्वारा ये बताकर कि ये भर्ती कोर्ट में चली गई है। ठीक है, ये जानकारी एकदम पुख्ता है, एकदम सत्य है और हंड्रेड परसेंट सत्य है। ये मैंने पता लगा लिया है और ये भर्ती कोर्ट में नहीं है, ये भर्ती अपने चरण में है, आयोग में है, मतलब जो इसमें काम होना था वो चल रहा है। ठीक है, कोर्ट से इस भर्ती का कोई मैटर नहीं है। आपको ये बताया गया था कुछ दिन पहले कि इसमें कुछ आर्टिस्ट की पोस्ट थी, उसमें B B A B F A के लिए बच्चों को, उस चक्कर में बच्चे कोर्ट चले गए थे इस भर्ती को रुकवाने के लिए। तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
ठीक है, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल निश्चिंत रहें, ये भर्ती कोर्ट में नहीं है। अब बात करना चाहता हूं इसका परिणाम कब तक जारी होगा। दोस्तों, इसका परिणाम को लेकर खुशखबरी मिली है और इसके परिणाम को लेकर एकदम पॉजिटिव न्यूज़ प्राप्त हुई है। और न्यूज़ पॉजिटिव ये है कि इसका परिणाम बिल्कुल अपने अंतिम चरण में है और आपको बहुत जल्द इसका परिणाम देखने को मिलेगा। ठीक है, और आपको बताना चाहता हूं मैं, अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक इसका परिणाम 100% घोषित हो जाएगा। ठीक है, फिलहाल जानकारी ये है, उससे पहले भी घोषित हो सकता है, लेकिन अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक 101% ये परिणाम घोषित होना है। इस बात से आप निश्चिंत रहें, बिल्कुल कंफर्म रहें। और अगर घोषित ना हो तो आप देख लेना, मेरी बात गलत नहीं होगी, मेरी बात एकदम सत्य होगी। ठीक है, जानकारी जो देता हूँ एकदम सही देता हूँ और आपको सही न्यूज़ देने का ही प्रयास किया जाता है। कभी भी आपको गलत न्यूज़ नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो आपका परिणाम 15 से 20 दिनों के अंदर आपका लोअर टू का परिणाम घोषित हो जाएगा। ठीक है, ये भर्ती एकदम क्लियर है, कोई कोर्ट में नहीं है, आप निश्चिंत रहें, बिल्कुल परेशान ना हो। ठीक है, और एक बात आपको और बताना चाहता हूँ कि हो सकता है उससे पहले भी ये परिणाम घोषित हो जाए। ठीक है, 3-4 दिनों के अंदर कोई अपडेट और इस भर्ती का मुझे मिला तो तुरंत आपको दे दिया जाएगा। ठीक है, हो सकता है उससे पहले भी आप ये परिणाम घोषित हो सकता है। कुछ जानकारी हल्की सी मिली है कि इसका परिणाम मार्च के लास्ट तक भी आने के चांस हैं। ठीक है, चांस बता रहा हूं मैं, 100% नहीं है, लेकिन 100% है अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक। ठीक है दोस्तों, तो आपको ज़्यादा वेट आप नहीं करना पड़ेगा, बहुत जल्दी आपको इसका परिणाम देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और किसी भर्ती के बारे में कोई अपडेट जैसे ही मिलता है तुरंत आपको सूचित कर दिया जाएगा। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।